बिकानेर जिले के नोखा में भामा शाह कुलरिया परिवार समाजिक सरोकार के लिए जाना जाता है और आज वहां पर शादी समारों आयोजित हो रहा है। सीलवा गाओं में पदम निवास में शादी का कारेकरम आयोजित हो रहा है बामा शाह है पदमाराम कुलरिया की तीन पोतियों की शादी है पदमाराम की तीन पोतियों भावना समतोष और किरन की आज शादी है दुलन के पिता कानाराम शंकर और धर्माराम कुलरिया ने दिल् परातियों की सेर कराने के लिए आपको बता दें ये हेलिकॉप्टर मंगाया गया है आए आपको सीधे लिए चलते हैं नोखा जहां पर हमारे समवादता मौजुद है केके सिंग केके सिंग शादी में क्या कुछ खास तैयारिया की गई है फिलहाल वहाँ पर क्या चल रहा है इस बार हेलिकॉप्टर मंगाया गया है वहाँ पर सिंग के लिए बड़ी एक तरह से रोचकता भरा दिन रहा बराबर लोगों को राइड करवाएगी एवन बारातियों को भी हलिकॉप्टर से लाया गया हमारे साथ कुछ लोग मौजूद हैं बात करना चाहेंगे क्या क्या कहते संजी आप जी सबसे पहले मैं यह कहना चाहत प्रेम कितना है देखिए कि आज मुंबई जैसे नगर में हमारे इंटीर जगत के सबसे बड़े इंटीर का कारे करने वाले भामासा दानवीर परम गोसे विसंद पदमारम जी की पोत्रियों का साधी में आप देख सकते हैं कि यहां पर इनों क्या कुछ खास सजाए गया है है क्या कुछ आप देख पा रहे हैं जी देखिए संद पदमारम कुलरिया के तीन पोत्रियों का विवाह आज हो रहा है और इस विवाह समारों की खास बात यह कहीं जा सकते हैं कि दिन भर में अगर हेलिकॉप्टर राइड बहुत बड़ा एक तरह से विचा रहा हुए वि अगर हम बात करें पैरा गलाइडिंग वगरा इस तरह की चीज भी आकर शक विशे रहा है लोगों के लिए उसके अलवा शादी में जो सजावट है जो शाही शादी का जो रूप है वह भी अपने आप पे बड़ी बात रही खास बात इस शादी की है कि पीकानेर के में लोग हैं गाउं में ही आकर ये शादी कर रहा है बात करते हैं कुछ लोगों से बता केलब मेरा नाव केलास फारी कै Always of पहले बदाए देते हूं अपनी पूत्रियों के साधी पे मैं इन पूत्रियों के दादाजी को पद्वारां चुछ अच्छी तरह जानता हूं इन लोगों ने जो यहां साधी की है ऐसी साधी राजस्तान में हमारे इलाके में बहुत कम होती है हम लोग का यह सोभाई की है कैस अपने गाम और आचल गाम को नहीं बूल पाई इसलिए यहां साधी की है इसलिए इस ऐसी साधी के ने के बहुत बहुत देनेवाद देता हूं मेरा नाम मावीर परसाद है आज से सो साल पहले समुंदर के किनारे बोंबे में ताज होटल बनाया था उसकी आज अनुकरती ताज होटल जो आप पिछे देख रहें उसकी अनुकरती आज इस बिकानेर में नोखा में सील्वा गाउं में इस धर्ति पर उकेर दी है काहिर कर सांदार है और यह संत पद्माराम जी पुलिया की पोत्रियों का विवा है वो सामाजिक शरोकार और गो सेवा के रूप में इस छेत्र में एक जाना पेचाना नाम है राजस्तान के अंदर उन्होंने परियावन को लेकर और गो सेवाओं को लेकर एक अच्छी मुई चलाई है आप से पूछना चाहेंगे आप कहां से आये हैं विकानेर से परिवार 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 जिनका यह पूरे राष्टान में एक अनौकी सागी आप परतम तो मैं इनको बहुत-बहुत बढ़ाई देना चाहता हूं और यह जो इस नोखा तसील के सिरीलवा गाव में यह जो इतना भवी आयोजन हुआ है यह हमारे लोगों का बहुत ही मतलब अच्छा और सांदार अनुबहुरा जिन्होंने विदेश तक अपनी पहचान बना चुकी हैं उन्होंने अपने गाउं में आकर साधी करना अपनी मात्र भूमी से जो जुड़ा हूए यह हमें 200 गारामीन लोग उनका लुप्त उठा चुके हैं सब पांच सीटर प्लेन है वो हेलिकॉप्टर है जिसमें गाउवालों के लिए हलिकॉप्टर देखना भी शायद बड़ी बात है बहुत बड़ी बात यहां के जो इलाका है हमारा पस्चिमी जो राजस्तान है जिसमें सब पस्चिमी रास्तान एक तरीके से पिछडा हुआ है बहुत ज्यादा लेकिन यहां के जो पहले नेताओं की रेलियों में हलिकॉप्टर देखने को मिलते थे लेकिन अब साधी विवा के अंदर हलिकॉप्टर आना एक अपने आप मैजूब है इन लोगों का गाउं से इंडिया भी कर सकते थे लेकिन उन्हों ने गाउं में आकर साधी करना यह मत्र भूमी से जुड़ा हो का अनुटा होदा रहना है कि आप आप या आप कहां से आप बीकानेर्स हैं बढ़िया शादी है इसी शादी देखी नहीं फिलाल विकानेर्स तक तो राजास होई नही अगर हम बात करें तो यहां पर और क्या हाती होना भीकानेर्स जैसे में आपको बता दू कि रेकिस्तानी जहाज यहां पर उन्ट मिल सकता है लेकिन रहाती जैसी चीज़ देखने में बहुत दुरलब रहती है आप यहां पर चोटे-चोटे बच्चे वह भी देख रहे हैं आपका क्या नाम है मेरा नाम सूरज है ऐसी साधी हमने ना तो रास्तान में आस तक कभी देखिया और मुझे लगता है कि अगर आगे देखेंगे तो भी इसी परिवार में देख पाएंगे और बहुत-बहुत शांदार आयोजन है ऐसा आयोजन हमने तो कभी देखा नहीं क बहुत-बहुत-बहुत-बहुत अच्छा है बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-ब यहाँ पर वर्माला होनी है और वर्माला के पश्चाज शादी कुल मिला के बहुत बड़ा इवेंट कहा जा सकता है विकानेर जिले का बड़ा इवेंट कहा जा सकता है जी बिलकुल चलिए तमाम जानकारी के लिए बहुत बहुत शुक्रिया तो ये थे केके सिंग विकानेर से हमरे साथ सीधे जुड़ेते शादी की सीधे तस्वीरे आप तक पहुंचाई साथी साथ बताया कि किस प्रकार से गाम वालों को हेलिकॉप्टर की राइट करने का भी मोखा मिला